अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। तो चलिए आज हम बनाते हैं pudina chatney, जो बहुत ही मज़ेदार लगती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो उसके लिए हमने थोड़ा सा पुदीना लिया है और कुछ ये सामान लिया है हमने। दो हरी मिर्च ली हैं और दो लाल मिर्च ली हैं और पाँच लहसुन की कलियाँ ली हैं और दो हमने टमाटर लिए हैं। मेरे टमाटर का साइज़ छोटा है, इसलिए हमने दो लिए हैं। अगर आपके पास बड़ा है तो आप एक भी ले सकते हैं। और एक चम्मच हमने ज़ीरा लिया है। तो चलिए अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जो पुदीना है हमारे पास, इसकी जो लीफ है, इनको हम अलग कर लेते हैं। ये देखिए, हमने इसको दो तीन बार अच्छे से धो लिया है और कितनी अच्छी खुशबू और कितना अच्छा इसका कलर आ रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम इन टमाटर को जार में काट लेते हैं। तो चलिए अब हम इसमें ये सामान डालते हैं। सबसे पहले हम इसमें ये ज़ीरा डालेंगे, लाल मिर्च, हरी मिर्च और लहसुन की कलियाँ। तो हम इसको बिना पानी के ही ग्राइंड कर, करेंगे, क्योंकि टमाटर में ख़ुद पानी होता है। तो देखिए पुदीना हमने पहले नहीं डाला था, अब हम इसके अंदर पुदीना ऐड करते हैं। मिर्च हमारी ये देखिए पिस गई हैं, टमाटर और मिर्च, ज़ीरा, लहसुन, सब चीज़ें पिस गई हैं। अब इसके अंदर हम पुदीना डाल देते हैं। देखिए पुदीना डाल दिया है, अब इसको भी हम एक बार ग्राइंड कर लेते हैं। इसको हम दो तीन मिनट के लिए ग्राइंड करेंगे ताकि अच्छे से हो जाए। तो देखिए आधा चम्मच हम इसमें नमक ऐड कर देते हैं, या आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो आधी मिनट का राउंड और लगा लेते हैं। तो देखिए कितनी जल्दी और कितनी इजी तरीके से हमारी chatney बनकर बिल्कुल तैयार है। और देखो कितना अच्छा सा इसका कलर आ रहा है। चलिए इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। ये देखिए हमारी chatney कितनी अच्छे से बनकर तैयार है। ये लीजिए, ये देखिए, आप इसको ज़रूर ट्राई करिए।